हेलो गाइस वल्कम टो टेक्न फॉर यू सो रियल मी बर्ड्स वैलेस जो अभी टॉप एंड ट्रेंडिंग एक वैलेस यह फून है तो इस यह फून के साथ मैंने सोनी डबलो सी लिडियो में यह फून टुन गस Спanxi को लेकर तो रियल столько एफून की से यह फया में लेंड के प्रैस को लेकर तो रियल मी बर्ड्स वैलेस यह फून का प्राइज है 1799 and offer में इसका प्राइज है करीब 1,600 रुपेस आपको noise tune flex मिलेंगे 2200 रुपेस में and offer में आपको 2000 रुपेस में यह यह फोन मिल जाएंगे दोनों यह फोन ही neckband टाइब यह फोन है और दोनों यह फोन की neckband पे आपको whatever material मिलेंगे and उसके साथ साथ एक metallic finish भी दोनों यह फोन में दिये गए है फिर फिर रियल्मी बर्ट में जो metallic finish दिये गए है वो noise tune flex से ज्यादा gorgeous है दोनों यह फोन का ही neckband बहुत ही soft है सो आपके neckband होने चांस एकदम ही नहीं है दोनों यह फोन के अगरласт को लेकर बात करेंगे तो दोनों यह फोन के यह बभर्ड में ही strong magnet दिये गए है दोनों यह फोन ही ट्रैंगल free यह फोन है हला की realme birds wireless earphone के ओवर्ड में मागनेट ज़्यादा यह ज्यादा स्ट्रोंग है कि realme birds wireless earphone के ओवर्ड में एक ओऑ दिये गया है ताकि आप इसको कहें भी यूज़ कर सके चाहे आप bike ride कर रहे हैं या फिर gym में हो या चाहे कोई भी sports में हो आप इस earphone को use कर सकते हैं लेकिन noise tune flex में ऐसा कोई ear hook नहीं दिये गए है functional keys के अगर बात करेंगे तो noise tune flex एक normal wireless earphone की तरह ही है इसका power button दिये गए है इसका volume rocker है और इसके volume rocker को आप music changing बटन के हिसाब से use कर सकते हैं लेकिन realme birds कुछ अलग है इसमें कोई power button नहीं दिये गए है आप इसके जो ear bird है इसको अलग करेंगे तो यह earphone on हो जाएगा और pairing mode पे चला आएगा इसके बाद यह आपके device के साथ connect हो जाएगा अगर आप disconnect करना चाहते है या फिर इस earphone को आप करना चाहते है तो दोनों ear bird को अगर आप attach करेंगे तो यह earphone कुछी second के बाद automatically off हो जाएगा तो दोनों earphone में यह functional difference है दोनों earphone में ही voice assistant feature दिये गये है और Siri का feature भी इन दोनों earphone में आपको मिल जाएंगे realme birds में जो और एक extra feature दिये गये है उसमें आप Amazon Alexa को भी अपरट कर पाएंगे बस आपको Amazon Alexa एप इंस्टॉल करना है जो नौइस्टुन फ्लेक्स में जो पाव बटन है उसको अगर आप 3 सेकेंड के लिए hold करेंगे तो आपके डिबाइस में Google Assistant और Siri एक्टिव हो जाएगा दोनों यह फून में ही लेटेस्ट Bluetooth version दिए गया है Bluetooth version 5.0 दिए गया है दोनों यह फून में ही सो connectivity में मुझे अभी कोई प्राब्लेम नहीं दिखाया दोनों यह फून में ही लेकिन connectivity रेंज की साफ से Realme birds सादा अच्छ है क्योंकि Realme birds में आपको अप्टू 15 मीटर connectivity रेंज मिलेगा जहाँ आपे noise tune flex में आपको 10 मीटर connectivity रेंज मिलेगा दोनों यह फून में बैटरी का बहुत फर्क है Realme birds में दिए गया है 110 यह फून में ज्यादा बैटरी दिए गया है 140 मिली आमपर बैटरी दिए गया है सो दोनों यह फून का जो charging time है and play time है उसमें भी फर्क है Realme birds यह फून को आपको करीब 1.5 आवर चार्ज करना पड़ेगा और उसके हिसाब से आप अप टू 10 आवर्स इस यह फून में music प्ले कर सकते हैं and noise tune flex यह फून को आपको करीब 2 hours चार्ज करना पड़ेगा और उसके साब से आप अप टू 12 hours इसमें music प्ले कर सकते हैं अगर दोनों यह फून के प्रोटेक्शन को लेकर बात करेंगे तो noise turn flex का प्रोटेक्शन ज्यादा दिए गया है क्योंकि noise turn flex एक IPX5 certified यह फून है इसमें आपको waterproof and sweat proof feature मिलेंगे अगर देखेंगे realme birds wireless यह फून को तो इसमें IPX4 फीचर देगे हैं मतलब यह एक splash proof यह फून है and sweat resistant यह फून है तो आप दोनों यह फून को ही अच्छे तरीके से जिम में यूज कर सकते हैं अगर दोनों यह फून के microphone को लेकर बात करेंगे तो realme birds wireless and noise tune flex दोनों यह फून में ही बहुत ही अच्छे क्वालिटी का microphone दिए गये हैं दोनों में ही noise cancellation feature भी अच्छे तरीके से आपको मिलेंगे रियल्मी birds wireless यह फून को अगर आप बाइक राइडिंग के समय यूज करेंगे और तभी आप वालेसली बात करेंगे तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स कर पाएंगे और noise tune flex में भी यह feature आपको अच्छी तरीके से मिलेंगे तो दोनों यह फून में microphone बहुत ही पावफुल है finally इन दोनों यह फून के sound quality को लेकर बात करेंगे तो first of all अगर realme birds wireless के sound quality को लेकर बात करेंगे तो realme birds earphone का first of all sound clarity बहुत ही बढ़िया है और इसका जो sound है वो बहुत ही loud है इसके अलावा इसमें जो bass feature दिये गए है उसमें आपको punchy bass मिलेगा extra bass feature भी इसमें add किये गए है and travel इसमें थोड़ा कम दिये गए है क्योंकि इस earphone में bass के तरब ज्यादा ध्यान दिये गए है so overall इस earphone का sound quality है वो बहुत ही बढ़िया है अगर बात करेंगे noise tune flex wireless earphone के sound quality को लेकर तो इस earphone का sound quality अच्छा है and इसका clarity भी अच्छा है लेकिन इसमें bass उतना बढ़िया आपको नहीं मिलेंगे realme birds के मुकाबले इसमें एक flat sound आपको मिलेंगे and इसमें triple आपको थोड़ा ज्यादा मिलेंगे so overall noise tune flex का sound quality है मुझे ज्यादा अच्छा नहीं लगा है so realme birds earphone का sound quality मुझे ज्यादा अच्छा लगा है and अगर आप bass lover है and अगर आप चाहते है कि आपके music में आपके music में तो आपको लेना चाहिए realme birds wireless earphone and under 2000 रुपेज में ही अभी तक का एक बेस्ट वालेस यह फोन सो इस यह फोन को अगर आप खड़िदना चाहते हैं तो खड़िदने का लिंक इस वीडियो के description में वहां से आप खड़िद सकते हैं या चेक कर सकते हैं सो मिलते हैं अगले वीडियो पे तिल दैन थैंक यू थैंक्स पर वाचिंग